तेलंगाना राज्य में उमंग भरने वाला त्योहार बतुकम्मा शुरू हो गया है। तेलंगाना संस्कृति और परंपराओं के प्रतीक बतुकम्मा को पहले दिन इंगिली फूलों से सजाया गया।
बतुकम्मा को तंगेडु, गुनुगु, चामंती, पट्टुगुच्चू जैसे प्रकार के फूलों से बड़े पैमाने पर सजाया गया। शाम को गांवों व शहरों में लाकर चौराहों पर फूलों से वर्तुलाकार आकार में सजाकर बीच में रखा गया। लोरियां बतुकम्मा गीत गाते हुए तालियों की गूंज में स्वागत किया गया।
राज्यपाल तमिलसाई सुंदरराजन ने कहा कि बतुकम्मा में संस्कृति और परंपराओं के अलावा कई स्वास्थ्य से जुड़े लाभ भी छिपे हैं।
बतुकम्मा समारोह के उपलक्ष्य में राज्यपाल तमिलसाई ने राजभवन में महिला कर्मचारियों को बतुकम्मा साड़ियां वितरित की। इस मौके पर महिलाओं कर्मचारियों ने राज्यपाल को धन्यवाद दिया।
मुख्यमंत्री केसीआर ने कहा कि तेलंगाना सशस्त्र संघर्ष की नेता वनिता चिटियाला एल्लम्मा बहुजन समाज के स्वाभिमान की प्रतीक है। सीएम केसीआर ने एल्लम्मा को उनकी जयंती पर श्रद्धांजलि दी।
तेलंगाना के सशस्त्र संघर्ष के दौरान एल्लम्मा की बहादुरी लोकतांत्रिक संघर्षों की प्रेरणा रही। मुख्यमंत्री ने कहा कि जल, जमीन और गुलामी से मुक्ति के लिए तेलंगाना के सशस्त्र संघर्ष में एल्लम्मा की बहादुरी और साहस ने तेलंगाना की पहचान और स्वाभिमान को समूचे भारत के सामने रखा।
निजामाबाद एमएलसी कल्वकुंटला कविता ने राज्य की जनता को बतुकम्मा पर्व की बधाई दी। उन्होंने कहा कि बतुकम्मा तेलंगाना संस्कृति और परंपराओं का आईना है। ससुराल से मैके आकर महिलाएं इकट्ठा होती है और प्रकृति के त्योहार के रूप में रंग बिरंगी फूलों से बतुकम्मा को सजाकर घेरे बनाती है और गीत गाकर बतुकम्मा का स्वागत करती है।
हम सभी के लिए यह गर्व की बात है कि सरकार द्वारा नौ दिवसीय उत्सव को राजकीय उत्सव के रूप में आधिकारिक तौर पर आयोजित किया जाता है। उन्होंने कहा कि सीएम केसीआर बतुकम्मा समारोह में भाग लेने वाली महिलाओं को उपहार के रूप में करोड़ों से अधिक साड़ियां देकर बहुत सम्मान कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि बतुकम्मा त्योहार तेलंगाना राज्य के लिए अद्वितीय है। यह त्योहार न केवल हमारे राज्य या देश में ही नहीं वह बल्कि विदेश में भी बड़ी ही धूमधाम के साथ मनाया जाता है। विदेश में रहने वाली तेलंगाना की सभी महिलाएं उनके संबंधित क्षेत्रों में बड़े ही उत्साह के साथ यह त्योहार मनाते हैं।
ग्रेटर हैदराबाद की मेयर गदवाल विजयलक्ष्मी ने कहा कि बतुकम्मा त्योहार एक पवित्र उत्सव है, इसे हम प्राचीन काल से मानते आ रहे हैं। उन्होंने बालानगर में बतुकम्मा समारोह में भाग लिया। इस दौरान कहा कि बतुकम्मा उत्सव तेलंगाना की संस्कृति परंपराओं को दर्शाता है।
बालानगर क्षेत्र की बतुकम्मा उत्सव के दौरान महिलाएं बड़ी संख्या में भाग लेती है। वह समूह में गीत गाती हुई तालियों की गूंज में बतुकम्मा का स्वागत करती है। जश्न मनाने का रिवाज कई सदियों से है, जबकि तेलंगाना राज्य की स्थापना के बाद मुख्यमंत्री केसीआर के नेतृत्व में बनी सरकार द्वारा बतुकम्मा उत्सव को प्राथमिकता देकर विशेष लोकप्रिय बनाया गया है। इसे विश्व स्तर पर बड़े ही उत्साह के साथ मनाया जाता है और तेलंगाना की संस्कृति के प्रति लोगों को जागरूक किया जाता है।
पंडित दीनदयाल की जयंती पर केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने रंगारेड्डी जिले के राजेंद्र नगर का दौरा किया। उन्होंने मणिकोंडा के एक फंक्शन हॉल में आयोजित कार्यक्रम में भाग लिया। पंडित दीनदयाल की जयंती के चित्रपट पर पुष्प अर्पित कर श्रद्धांजलि दी।
इस मौके पर केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा कि तेलंगाना राज्य में भ्रष्टाचार का बोलबाला हो रहा है। उन्होंने आलोचना की कि केसीआर का कल्वकुंटला परिवार राज्य के खजाने की लूट खसोट कर रहा है। इस भ्रष्टाचार को लेकर जब उन्होंने अपना मुंह खोला तो उन्हें झूठ और अभद्र भाषा बोलकर अपमानित किया गया, वह आलोचना की गई।
चीज नए तरीके से देखना, in a looking from a different angle with a different approach and learning from everybody. तो वे प्रधानमंत्री जी ये नहीं सोचते हैं कि मुझे इतना बहुत बड़ा सपोर्ट है, इतना लोग मुझे चाहते हैं और नॉन कांग्रेस के पहले प्रधानमंत्री है, आठ साल कंप्लीट हुआ है और दो साल कंप्लीट होगा और पाँच साल मिलेंगे, तो मुझे क्या है, किसको क्यों सुनना है। ये तो मोदी जी का सोच नहीं है। हर चीज वो देखते रहते हैं। मैं नाम नहीं बोलता हूँ, एक हमारा जैसे उनका ऑब्जर्वेशन रहता है। एक कैबिनेट में हम बैठे थे, तो नेक्स्ट डे कैबिनेट के नेक्स्ट डे मैं प्रधानमंत्री जी के चैम्बर में था, वो भी मंत्री अंदर आ गए। उनके चेहरे पे कुछ थकान लग रहा था, थोड़ा कुछ अनईजीनेस लग रहा था। प्रधानमंत्री जी ने तुरंत पूछा, अरे क्या हो गया आपको? तो उन्होंने बोला थोड़ा थकान हो गया सब, थोड़ा अनईजी। आप।
केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी ने कहा कि टीआरएस सरकार पिछले आठ सालों से तेलंगाना की जनता के साथ धोखाधड़ी कर रही है। उन्होंने कहा कि राज्य में कल्वकुंटला परिवार का शासन चल रहा है। किशन रेड्डी ने आरोप लगाया कि धरनी पोर्टल में बदलाव के कारण किसान आत्महत्या करने पर मजबूर हुए हैं।
केंद्रीय मंत्री ने कहा कि अब तक चार लाख लोगों ने धरनी पोर्टल को लेकर शिकायत दर्ज की है। पोर्टल में हुई गलतियों के चलते उनकी भूमि छीनने का प्रयास किया गया। वहीं किसानों का ऋण भी राज्य में माफ किया नहीं किया गया।
खेल मंत्री श्रीनिवास गौड़ ने कहा कि हैदराबाद जिमखाना ग्राउंड्स में टिकट के लिए मची भागदौड़ में घायल हुए पुलिसकर्मियों और पीड़ितों को सरकार सहयोग देगी।
मंत्री श्रीनिवास गौड़ ने पीड़ितों के साथ मिलकर उप्पल राजीव गांधी स्टेडियम में मैच का लुत्फ उठाया।
मंत्री सबिता इंदिरा रेड्डी ने रंगारेड्डी जिला महेश्वरम निर्वाचन क्षेत्र के बड़ंगपेट नगर निगम के अंतर्गत आयोजित कई विकास कार्यक्रमों में भाग लिया। मंत्री ने मेयर पारिजाता नरसिम्हा रेड्डी के साथ मिलकर सीसी रोड वर्कशॉप का और मिशन भगीरथ के अंतर्गत घर घर नल कनेक्शन कार्यक्रम का शुभारंभ किया।
शिक्षा मंत्री सबिता इंद्रा रेड्डी ने कहा कि तेलंगाना देश का एकमात्र ऐसा राज्य है जिसने मिशन भगीरथ के माध्यम से हर घर में ताज़ा पानी उपलब्ध कराया है। उन्होंने कहा कि गांवों में शत प्रतिशत काम पूरा हो चुका है।
हरियाणा के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने कहा कि यह बहुत खुशी की बात है कि कुर्मा समुदाय के पुल्ला कार्तिक को उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में चुना गया है।
ये सराहनीय है कि कुर्मा समुदाय से ताल्लुका रखने वाले पुल्ला कार्तिक को हाल ही में उच्च न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त किया गया। वह मुख्य अतिथि के रूप में एलबी नगर में आयोजित सम्मान कार्यक्रम में शामिल हुए।
आरबीआई ने घोषणा की है कि तेलंगाना ने पाँच वर्षों में कृषि, वन और मत्स्य पालन के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रगति की है। राज्य योजना आयोग के उपाध्यक्ष बोयनपल्ली विनोद कुमार ने यह जानकारी दी है। आरबीआई की रिपोर्ट में कहा गया है कि राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाते हुए पाँच साल में एक दशमलव इकतीस लाख करोड़ रुपयों की संपत्ति बनाई गई है।
विनोद कुमार ने कहा कि यह राज्य सरकार के समर्पण और ईमानदारी का प्रमाण है। जो लोग कहते हैं कि तेलंगाना ने कृषि और संबद्ध क्षेत्रों में विकास हासिल नहीं किया है, उन्हें आरबीआई की रिपोर्ट देखने की सलाह दी जाती है। आरबीआई द्वारा बताया गया है कि तीन क्षेत्रों में के उत्पादों का मूल्य जो वर्ष 2017-18 के दौरान पंचानवे हजार अठानवे करोड़ रुपए थे, अब यह बढ़कर वर्ष 2021-22 दौरान बढ़कर एक लाख इक्यासी हजार सात सौ दो करोड़ रुपए हो गए हैं। विनोद कुमार ने कहा कि राज्य सरकार कृषि को मुफ्त बिजली उपलब्ध कराने के लिए सालाना दस हजार करोड़ रुपए खर्च कर रही है। अब तक तीन सौ तिरपन करोड़ रुपए खर्च किए जा चुके हैं।
उप्पल विधायक बेती सुभाष रेड्डी ने कहा कि जन समस्याओं के समाधान में पत्रकारों की भूमिका अहम होती है। उन्होंने कहा कि वह लोगों के लिए काम करने के लिए पत्रकारों के साथ आगे बढ़ेंगे।
मेडचल मलकाजगिरी जिले के टीयूडब्ल्यूजे जिला कार्यकारिणी के चुनाव के अवसर पर उप्पल निर्वाचन क्षेत्र के पत्रकारों ने विधायक बेती सुभाष रेड्डी से मुलाकात की। इस मौके पर विधायक ने जिला कमेटी में चुने गए लोगों का अभिनंदन किया। विधायक ने कहा कि वह पत्रकारों के कल्याण के लिए हमेशा अपना सहयोग देंगे। उन्होंने कहा कि तेलंगाना सरकार पत्रकारों के कल्याण के लिए काम कर रही है।
केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी ने कहा कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय आदिक भारतीय राजनीति के प्रतीक है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती के अवसर पर भाजपा नगर कार्यालय में उनके चित्रपट पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि दी गई। किशन रेड्डी एक महान राजनेता के रूप में पंडित दीनदयाल उपाध्याय की प्रशंसा की। उन्होंने कहा कि हमें समाजवाद, साम्यवाद की जरूरत नहीं है, हमें हर चीज में मौजूदा अच्छाई लेनी चाहिए और राष्ट्रीय विकास के रूप में आगे बढ़ना चाहिए। भाजपा सांसद डॉक्टर के लक्ष्मण ने कहा कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती के उपलक्ष्य में प्रधानमंत्री मोदी ने नेतृत्व में देश भर में सेवा कार्यक्रम चलाया जा रहे हैं। भाजपा प्रदेश कार्यालय में उपाध्यक्ष की तस्वीर पर पुष्पमाला अर्पित कर श्रद्धांजलि दी गई। सीएलपी नेता भट्टी विक्रमार्क ने प्रधानमंत्री मोदी पर अडानी को दुनिया में दूसरे स्थान पर पहुंचाने में मदद करने का आरोप लगाया है। मोदी ने देश की संपत्ति व्यवस्था और संस्थानों को दान कर दिया है। भट्टी विक्रमार्क निशाना साधते हुए कहा कि प्रधानमंत्री मोदी के इस देश की संपत्ति के दान के कारण पिछले आठ वर्षों में अडानी पचास हजार करोड़ की संपत्ति ग्यारह लाख करोड़ को पार करना संभव हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लोगों को संबोधित मन की बात कार्यक्रम में भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष डी के अरुणा ने हिस्सा लिया। गोशा महल निर्वाचन क्षेत्र के जामबाग डिवीजन में विक्रम गौड़ द्वारा आयोजित कार्यक्रम में भाग लिया। इस अवसर पर डी के अरुणा ने अंत्योदय सिद्धांतकार पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती पर उनके चित्रपट पर पुष्पार्पित कर उन्हें श्रद्धांजलि दी। डी के अरुणा ने दीनदयाल के सामाजिक कार्यों को याद किया। भाजपा विधायक ईटला राजेंद्र ने बतकम्मा उत्सव पर सभी तेलंगाना की महिलाओं को शुभकामनाएं दी। उन्होंने कहा कि हम दुनिया में प्रकृति प्रेमी संस्कृति के एकमात्र प्रमाण हैं। ईटला ने कहा कि बतकम्मा उत्सव अमेरिका, लंदन और दुबई में भी मनाया जा रहा है। मेडचल मंडल के गांव रावेलकोल में आयोजित एक कार्यक्रम में कई नेता भाजपा में शामिल हुए। इस मौके पर ईटला ने आक्रोश व्यक्त करते हुए कहा कि राज्य की अर्थव्यवस्था ऐसी स्थिति में है कि वह राजकीय उत्सव के लिए सहायता नहीं दे सकती है। उन्होंने राज्य को कर्ज का ढेर बनाने के लिए केसीआर की आलोचना की। तेलंगाना जन समिति के अध्यक्ष कोदंडराम ने आरोप लगाया कि तेलंगाना शहीदों के परिवारों को अभी तक वित्तीय सहायता नहीं मिली। स्वराष्ट्र संघर्ष के दौरान शहीद हुए लोगों की स्मृति में कोदंडराम ने गन पार्क में शहीदों को श्रद्धांजलि दी। इस समय तेलंगाना जन समिति पार्टी के नेतृत्व में तेलंगाना आंदोलन के शहीदों को कोदंडराम ने चावल वितरित किए। सीबीआई के पूर्व जेडी लक्ष्मीनारायण ने एक सनसनीखेज मामला का खुलासा किया है। उन्होंने कहा कि जब वह सीबीआई में काम कर रहे थे तो उन्हें लालू स्याही से लिखे पत्र प्राप्त हुए, जिसमें वह लिखा था कि उन्हें और उनके परिवार को जान से मार दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि हमारे समाज में आम लोगों से ज्यादा भ्रष्ट लोग निडर है। कहा जाता है कि भ्रष्टाचार को मिटाने के लिए जड़ों में जाकर उखाड़ फेंक कर निकालना चाहिए। बेगमपेट में यूथ फॉर एंटी करप्शन नामक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित लक्ष्मी नारायण ने उक्त टिप्पणी की। उन्होंने कहा कि चुनाव में पैसा खर्च किया जा रहा है। उन्होंने धनविहीन चुनाव व्यवस्था की कामना की।
उस्मानिया यूनिवर्सिटी के आदिवासी छात्र संघों ने जेएनटीयू के ओएसडी प्रोफेसर धर्मा नायक की प्रतिनियुक्ति रद्द करने को लेकर पक्षपातपूर्ण कार्रवाई बताई है।
उस्मानिया यूनिवर्सिटी आर्ट्स कॉलेज के आयोजन मंच पर छात्रों ने अपना आक्रोश व्यक्त किया। आदिवासी छात्र संघों के नेताओं ने मांग की है कि ट्रिपल डॉक्टरेट वाले बुद्धिजीवी जेएनटीयू के ओएसडी धर्मा नायक की प्रतिनियुक्ति वापस ले।
पंडित दीनदयाल उपाध्याय का जन्मदिन समारोह संगारेड्डी जिले के पटानचेरू मंडल केंद्र के मुतंगी में आयोजित किया गया।
पटानचेरू मंडल पार्टी अध्यक्ष ईश्वरैया और भाजपा ओबीसी मोर्चा राज्य महासचिव गाडला श्रीकांत ने मुतंगी भाजपा कार्यालय में दीनदयाल उपाध्याय के चित्रपट पर पुष्पार्पण कर श्रद्धांजलि दी। इस दौरान उन्होंने कहा कि देश में अन्न के बिना कोई भी व्यक्ति भूखा न रहे, इस उद्देश्य से अंत्योदय योजना को अमल में लाया गया है। भाजपा संगारेड्डी जिलाध्यक्ष नरेंद्र रेड्डी ने कहा कि राजनीति को सत्ता के बजाय सेवा के उद्देश्य से चलाया जाना चाहिए।
अगर कलात्मक एवं दिल वाले चित्रकार अपने विचारों का एक रूप बनाते हैं तो यह चमत्कार है।
माधापुर स्टेट आर्ट गैलरी में हैदराबाद व सिकंदराबाद के प्रसिद्ध चित्रकारों द्वारा एक कला प्रदर्शनी का आयोजन किया गया।
उस्मानिया यूनिवर्सिटी में सिरफिरे ने जमकर उत्पात मचाया। उसने युवती पर चाकू से हमला किया और फरार हो गया।
युवती को तुरंत अस्पताल में भर्ती कराकर इलाज कराया गया।
उप्पल स्टेडियम में तीसरे टी ट्वेंटी मैच श्रृंखला निर्णायक थी। प्रशंसकों ने विभिन्न तरीके से टिकट पाने के लिए प्रतिस्पर्धा की थी। कुछ ने इस मैच को मैदान पर देखने की होड़ में जुटे फैंस की कमजोरी का फायदा उठाया है।
उप्पल स्टेडियम के पास ब्लैक में टिकट बेच रहे तीन लोगों को एसटीओ पुलिस ने गिरफ्तार किया। आरोपियों के पास से छह टिकट और तीन सेलफोन जब्त कर उप्पल पुलिस को सौंपे गए। आठ सौ पचास रुपए का टिकट ग्यारह हजार रुपए में बेचते हुए पुलिस ने उसे पकड़ लिया।